नमस्कार दोस्तों, chanakya neeti का एक और ज्ञानवर्धक वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। दोस्तों, अगर आप अपने ज्ञान के भंडार को बढ़ाना चाहते हैं, जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि चाणक्य जी के अनुसार अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार यदि मुक्ति चाहते हो तो समस्त विषय वासनाओं को विष के समान छोड़ दो और क्षमाशीलता, नम्रता, दया, पवित्रता और सत्यता को अमृत के भांति पियो, अर्थात उन्हें अपनाओ। दोस्तों, जो नीच व्यक्ति परस्पर की गई गुप्त बातों को दूसरों से कह देते हैं, वे ही दीमक के घर में रहने वाले सांप की भांति नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार ब्रह्मा को शायद कोई बताने वाला नहीं मिला, जो कि उन्होंने सोने में सुगंध, ईख में फल, चंदन में फूल, विद्वान को धनी और राजा को चिरजीवी नहीं बनाया। सभी औषधियों में अमृत प्रधान है, सभी सुखों में भोजन प्रधान है, सभी इंद्रियों में नेत्र प्रधान है, सारे शरीर में सिर श्रेष्ठ है। दोस्तों, ना तो आकाश में कोई दूत गया, ना ही इस संबंध में किसी से बात हुई, ना ही पहले किसी ने इसे बनाया और ना ही कोई प्रकरण ही आया। तब भी आकाश में भ्रमण करने वाले चंद्र और सूर्य के ग्रहण के बारे में जो ब्राह्मण पहले से ही जान लेता है वह विद्वान क्यों नहीं है? दोस्तों, अर्थात वास्तव में वह विद्वान है जिसकी गणना से ग्रहों की चल का सही सही पता लगाया जा रहा है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार विद्यार्थी, नौकर, पथिक, भूख से व्याकुल, भय से त्रस्त, भंडारी और द्वारपाल, इन सातों को सोता हुआ देखें तो तत्काल जगा देना चाहिए, क्योंकि अपने कर्मों और कर्तव्यों का पालन ये जागकर अर्थात सचेत होकर ही कर सकते हैं। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार सांप, राजा, सिंह, बर यानी ततैया और बालक और दूसरे का कुत्ता तथा मूर्ख व्यक्ति, इन सातों को सोते से नहीं जगाना चाहिए। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार धन के लिए वेद पढ़ाने वाले तथा शूद्रों के अन्न को खाने वाले ब्राह्मण विषविहीन सर्प की भांति क्या कर सकते हैं? अर्थात वे किसी को ना शाप दे सकते हैं और ना वरदान, जिसके नाराज होने का डर नहीं है और प्रसन्न होने से कोई लाभ नहीं है, जिसमें दंड देने या दया करने की सामर्थ्य नहीं है, वह नाराज होकर क्या कर सकता है? दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार विषहीन सर्प को भी अपना फन फैलाकर फुफकार करनी चाहिए। विष के ना होने पर फुफकार से उसे डराना अवश्य चाहिए। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार अपने हाथों से गुंधी हुई माला, अपने हाथों से घिसा हुआ चंदन और अपने हाथ से लिखा हुआ स्रोत, इन सबको अपने ही कार्य में लगाने से देवताओं के राजा इंद्र की श्री लक्ष्मी यानी धन संपत्ति ऐश्वर्य भी नष्ट हो जाती है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार ईख, तिल, क्षुद्र स्त्री श्रवण धरती चंदन दही और पान, इनको जितना मसला या मथा जाता है उतनी ही गुण में वृद्धि होती है। दोस्तों, दरिद्रता के समय धैर्य रखना उत्तम है, मैले कपड़ों को साफ रखना उत्तम है, घटिया अन्न का बना गर्म भोजन अच्छा लगता है और कुरूप व्यक्ति के लिए अच्छे स्वभाव का होना श्रेष्ठ है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार बुद्धिमान लोगों का कर्तव्य होता है कि वे अपनी संतान को अच्छे कार्य व्यापार में लगाएं, क्योंकि नीति के जानकार व सद्व्यवहार वाले व्यक्ति ही कुल में सम्मानित होते हैं। दोस्तों, जो माता पिता अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं वे उनके शत्रु हैं। ऐसे अपढ़ बालक सभा के मध्य में उसी प्रकार शोभा नहीं पाते हैं जैसे हंसों के मध्य में बगुला शोभा नहीं पाता है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार अत्यधिक लाड़ प्यार से पुत्र और शिष्य गुणहीन हो जाते हैं और ताड़ना से गुणी हो जाते हैं। भाव यही है कि शिष्य और पुत्र को यदि ताड़ना का भय रहेगा तो वे गलत मार्ग पर नहीं जाएंगे। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार एक श्लोक, आधा श्लोक, श्लोक का एक चरण, उसका आधा अथवा एक अक्षर ही सही या आधा अक्षर प्रतिदिन पढ़ना चाहिए। दोस्तों, स्त्री का वियोग, अपने लोगों से अनाचार, कर्ज का बंधन, दुष्ट राजा की सेवा, दरिद्रता और अपने प्रतिकूल सभा, ये सभी अग्नि ना होते हुए भी शरीर को दग्ध कर देते हैं। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार नदी के किनारे खड़े वृक्ष, दूसरों के घर में गई स्त्री, मंत्री के बिना राजा शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं, इसमें संशय नहीं करना चाहिए। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार ब्राह्मणों का बल विद्या है, राजाओं का बल उनकी सेना है, वैश्याओं का बल उनका धन है और शूद्रों का बल छोटा बनकर रहना है अर्थात सेवा करना है। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार मित्रता बराबर वालों में शोभा पाती है, नौकरी राजा की अच्छी होती है, व्यवहार में कुशल व्यापारी और घर में सुंदर स्त्री शोभा पाती है। तो दोस्तों, ये थे आचार्य चाणक्य जी के कुछ बेहद अनमोल वचन। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।